स्वागत है Gulf Idea चैनल में। अगर आप देश दुनिया की खबरों से हमेशा अपडेट रहना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, जो कतर की सबसे बड़ी अभी अपडेट आ रही है दोस्तों, जो कतर के टूरिज्म डिपार्टमेंट है उसने एक इवेंट चालू किया है जो कि इसका नाम है world travel market 2021 in London में। और इसमें दोस्तों 20 इंडस्ट्री इसमें शामिल होने वाले, मतलब 20 तरह के जो कंपनी होती है इसमें शामिल होगी। पहली जो है Qatar Airways, Katara hospitality, supreme committee for delivery, और इसमें फिर इसमें मैनेजमेंट कंपनी और मेंबर्स भी अलग से शामिल होंगे। इसमें दोस्तों टोटल 20 तरह के इंडस्ट्री फैक्ट्री शामिल होंगे, जो कि वहाँ के जो वर्कर को, जो वर्कर वहाँ पे जो काम करते हैं उसको भी फ़ायदा मिलने वाली है अगर ये world tra world travel tourism start हो गई हो, हो तो। अगर ये स्टार्ट हो जाती है बहुत जल्द दोस्तों, वहाँ के वर्कर की सैलरी को भी इजाफा किया जाएगा, बढ़ा दिया जाएगा। और वहाँ के जो बाहर देश के जो लोग वहाँ पे काम करने आते हैं, ख़ास करके उन लोगों को बहुत फ़ायदा मिलेगा। फिर कतर की जो भी अगली अपडेट आ रही है दोस्तों, कतर में दो तरह की किताबों को बहुत ही वहाँ के जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर है उसने एक अवार्ड से नवाजा है। इसमें दोस्तों वहाँ यहाँ के जो दो बुक को लॉन्च किया गया है, ये कतर सरकार की तरफ से लॉन्च किया गया है, जो कि दोस्तों इसमें tower, football stadium, metro network के बारे में कही गई है। और वहाँ के जो टू, टूरिस्ट अट्रैक्शन है, वहाँ जो कतर में जो अलग अलग तरह के वहाँ पे जो सीन बनती है, जो खूबसूरत सिनेरियो बनती है, जैसे कि वहाँ पे फुटबॉल हो गया, स्टेडियम हो गया, मेट्रो नेटवर्क हो गया, उसके बारे में इस किताबों में जिक्र किया गया है। फिर दोस्तों कतर की जो अगली अपडेट आ रही है, पहला आईबी टेक हर तो दोस्तों हर दस साल में सेलिब्रेट किया जाता है, वहाँ पे मनाया जाता है, जो कि इसका नाम दिया गया है आईबी टेक हर। इसमें दोस्तों हर तरह के जो भी टेक्नोलॉजी होती है आज के टाइम में वहाँ पे शामिल किया जाएगा और वहाँ पे लॉन्च किया जाएगा कि इस इस टेक्नोलॉजी, ये जो ये जो टेक्नोलॉजी है इसकी क्या इस्तेमाल होगी। मतलब ये जो प्रोग्राम रखा जा रहा है, लगभग लगभग दुनिया का जो भी टेक्नोलॉजी आज के टाइम में इस्तेमाल हो रहा है वहाँ पे इस टेक्नोलॉजी को दिखाया जाएगा। फिर दोस्तों कतर की भी जो अगली अपडेट आ रही है, कतर की जो मोगादिशु यूनिवर्सिटी है उसने दोस्तों दो सौ बच्चों को स्पॉन्सर किया है कि ये ये जो 209 बच्चे हैं दोस्तों, मेल और फीमेल, उसने दोस्तों यूनिवर्सिटी से टॉप किया है, इसलिए उन्हें अलग से कतर चैरिटी के तरफ से इस स्टूडेंट को अवार्ड से नवाजा गया है। फिर कतर की जो अगली अपडेट आ रही है, जो कतर के बानी हज़र इंटरचेंज रोड है, पब्लिक वर्क अथॉरिटी के तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया है कि इन पाँच घंटे के लिए हर दिन सुबह पाँच बजे तक ये रोड बंद रहेगी दो हफ्ते तक लगातार, जो कि दोस्तों दुखान से बनी हाजर रोड जाती है और बनी हाजर से दोहा की ओर जो जाती है। ये पच्चीस नवंबर तक ये रोड बंद कर कर दी जाएगी और वहाँ पे ट्रैफिक की भी दिक्कत हो सकती है। इसलिए ये जानकारी अपने दोस्तों को भी दे दे कि इस रूट के लिए ये रोड पाँच घंटे के लिए बंद कर दी जाएगी, वहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन का काम होगा इसीलिए। इसी तरह रोज़ आप गल्फ़ कंट्री के बारे में और कतर कंट्री के बारे में रोज़ अपडेट लेना चाहते हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।